Good morning. Exercise seven E multiply. First क्या है सम? एट्टी फोर किससे Multiply कर रहे हो? टेन से। तो first you write down eighty four और टेन से Multiply करोगे तो ज़ीरो में से हमने फोर को Multiply किया, क्या आया? ज़ीरो। और जब ज़ीरो में हमने एट को Multiply किया, हमारा क्या आया? ज़ीरो। किसी भी नंबर्स को जब हम ज़ीरो से Multiply करते हैं तो ज़ीरो ही आता है। फिर यहाँ पे फ़र्स्ट ज़ीरो के नीचे हमने क्या लगाया? क्रॉस। क्रॉस के बाद अब सेकंड सेकंड नंबर मेरे पास क्या है? वन है। फ़र्स्ट नंबर तो मेरे पास ज़ीरो था, सेकंड हमारे पास वन है। तो हमने वन से फोर को Multiply किया, फोर आया। फिर हमने वन को एट से Multiply किया, क्या आया? एट आया। तो ज़ीरो में जब क्रॉस को तुम करोगे, कोई भी जो भी नंबर होगा उससे क्रॉस करोगे वही नंबर आएगा। तो यहाँ कोई नंबर नहीं है, ज़ीरो है। जो क्रॉस किया ज़ीरो, ज़ीरो में फोर प्लस किया फोर, एट के ऊपर कुछ नहीं है तो सिर्फ एट को लिख दिया, तो एट हंड्रेड फोर्टी इसका आंसर हो गया। अब सेकेंड सम्स है सिक्सटी टू इंटू टेन। अब हमने सबसे पहले क्या लिखा? सिक्सटी टू लिख लिया, फिर टेन लिख लिया। अब सबसे पहले हमने वन ज़ीरो ज़ीरो नंबर मेरे पास एक नंबर ज़ीरो है, एक नंबर टेन है, तो ज़ीरो से हमने टू को Multiply किया ज़ीरो, ज़ीरो को हमने सिक्स से Multiply किया ज़ीरो, फिर यहाँ पे हमने क्रॉस लगाया, फिर अगेन हमने यहाँ क्रॉस लगाया, फिर हमने टू वन ज़ा टू और यहाँ पे वन को सिक्स से Multiply किया सिक्स, तो ज़ीरो में फिर हमने यहाँ पे ज़ीरो से क्रॉस क्या हुआ, ज़ीरो हो गया, ज़ीरो में टू प्लस किया टू और यहाँ पे सिक्स, सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी। अब यहाँ पे क्या है, सेवन को तुमने फोर्टी से Multiply किया तो सेवन इंटू फोर्टी, तो यहाँ ज़ीरो से सेवन को Multiply किया ज़ीरो आ गया, हाँ, और फोर से सेवन को Multiply किया ट्वेंटी एट आ गया, तो टू हंड्रेड एट्टी आंसर हो गया। यहाँ पर मेरे पास क्या सम्स है, इलेवन और नाइन्टी, तो ज़ीरो में वन को Multiply किया ज़ीरो, ज़ीरो से वन को Multiply किया ज़ीरो। अब नेक्स्ट क्या है, यहाँ पे हमने क्या लगाया, क्रॉस, क्रॉस लगाया, पहले हर में कर रहे थे क्रॉस, यहाँ पे भी क्रॉस लगता है, जब दो नंबर से होता है तो पहले नंबर को तो ऐसे कर लेते, दूसरे में पहले नंबर के नीचे हम क्रॉस लगाते हैं, तो क्रॉस लगाया, फिर नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन वन ज़ा नाइन, तो ज़ीरो में हमने क्रॉस को क्या, ज़ीरो, ज़ीरो को हमने नाइन में प्लस कर दिया तो नाइन, यहाँ नाइन, नाइन हंड्रेड नाइन्टी।